मध्य प्रदेश से कांग्रेस के राज्यसभा रुकन Rajmani Patel का कहना है कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस की एक बड़ी चूक रही। उन्होंने ईवीएम में खराबी की भी बात कही। राजमणि पटेल से हमारी नुमाइंदे निकिशा ने की बातचीत।
आप बैठ जाइए इसमें।
शीतकालीन सत्र की शुरुआत हो चुकी है और ऐसे में सरकार का कहना है कि विपक्ष भी अपने सभी सवालों को सत्र में पेश करे और बहानेबाजी ना करे। और ऐसे में हमारे साथ बात करने के लिए मध्य प्रदेश के वरिष्ठ कांग्रेस सांसद राजमणि पटेल जी हैं। तो सर, क्या लगता है कि कौन-कौन से जो सवाल हैं अब आप सत्र में उठाने वाले हैं संसद?
देखिए, सत्र में आप सरकार की तरफ से आए, कौन सा मुद्दा सरकार लाती है? क्यों सरकार कोई विचार विमर्श करती नहीं, अपने से मुद्दे लाती है, विषय लाती है। अब वो जब विषय आ जाए तब उस पर विचार किया जाए कौन सा विषय आता है। लेकिन जहाँ तक सदन का सवाल है, प्रजातंत्र में विपक्ष की एक भूमिका होती है और सरकार से ज़्यादा महत्वपूर्ण विपक्ष होता है, क्योंकि विपक्ष ही जनतंत्र में लोगों की आवाज़ होती है। उस आवाज़ को कहने का पूरा अधिकार विपक्ष को है, लेकिन उसकी बात पे चर्चा करना, उसको सुनना, ये सरकार का दायित्व है, फर्ज बनता है। सरकार उसमें क्या कार्रवाई करती है, क्या जवाब देती है, अलग मुद्दा है, लेकिन रखने का, कहने का, बोलने का अधिकार ये विपक्ष का है, जिसको भी माने सत्ता देना नहीं चाहती है। अब आप ये बताइए कि मणिपुर का मुद्दा था, तो जिस तरह से मणिपुर एक लंबे समय से जल रहा है, इंसानियत शर्मसार हो रही है, उस मणिपुर के मुद्दे पर अगर हम चर्चा चाहते हैं, मांग करते हैं सरकार की चर्चा कराओ, सरकार उस पर चर्चा नहीं कराना चाहती है और कहती है कि सदन जो है विपक्ष नहीं चलने देना, तब इससे महत्वपूर्ण मुद्दे क्या हो सकते हैं? तो जो राष्ट्रीय मुद्दे हैं, देश की जनता से जुड़े हुए मुद्दे हैं, उन मुद्दों को अगर हम सदन में लाना चाहते हैं, उसको भी माने चर्चा करने के लिए सरकार तैयार नहीं होती। अगर हम लोग सदन में बोलते हैं तो टाइम नहीं दिया जाता, अगर उसके बावजूद भी बोलते हैं तो माइक बंद कर दिया जाता है, और उसके बाद अगर बोलने का प्रयास करते हैं तो सदन से निकाल दिया जाता है। ये कौन सा सरकार का दायित्व है, कहाँ कौन सी प्रजातांत्रिक व्यवस्था है, ये सरकार को इसमें गंभीरता से सोचना चाहिए।
तो 19 दिनों के सत्र में कई सारे बिलों के सरकार लाने की बात कर रही है और ऐसे में विपक्ष इन बिलों को किस तरह से देखते हैं, क्या उसमें सहयोग देंगे या किस तरह का रिएक्शन होने वाला है?
नहीं, जो बिल पेश होंगे उन बिलों का अध्ययन करेंगे, अगर वो जनतंत्र के खिलाफ नहीं है, अगर देश के हित में है, जनता के हित में है, तो निश्चित रूप से उसका विपक्ष समर्थन करेगी, समर्थन करेंगे। और अगर वो देश के हित में नहीं है, जनता के हित में नहीं है, तो उसका विरोध करेंगे, जो प्रजातंत्र में विपक्ष का दायित्व है।
तो सर, एक सवाल मैं मध्य प्रदेश को लेकर पूछना चाहूँगी, जहाँ पर जितने भी पहले जो रुझान आ रहे थे सामने वो कुछ और थे, लेकिन नतीजे कुछ और आए हैं। और क्योंकि आप वरिष्ठ कांग्रेस सांसद रहे हैं तो आपका जो नज़रिया है क्या है, क्या वजह रही होगी?
देखिए, निश्चित रूप से इस चुनाव में लोग परिवर्तन चाहते थे कि परिवर्तन करना है, और परिवर्तन ही इनके लंबे कार्यकाल में जो है मध्य प्रदेश का किसान, मध्य प्रदेश का बेरोजगार, मध्य प्रदेश का युवा, मध्य प्रदेश का दलित पिछड़ा, ये इनके हक अधिकारों का सब पर कुठाराघात हुआ है। इनके साथ झूठ बोला गया है, इनको छला गया है। तो जनता मन बनाए थे कि माने हमें सत्ता का परिवर्तन करना है, कांग्रेस को वोट देना है, कांग्रेस के अलावा कोई तीसरा विकल्प है नहीं। और इस वातावरण में निश्चित रूप से मैं मानता हूँ कि कहीं न कहीं हम भी जिम्मेदार हैं, क्योंकि अति उत्साह जिसको कहते हैं, तो अति उत्साह में नेता आ गए कि माने हमारा कोई मुकाबला नहीं, जनता वोट दे रही है, तो जो सतर्कता, सक्रियता, सावधानी बरतनी चाहिए उसमें शिथिलता हुई है। एक भी एक कारण रहा है जो इस तरह का परिणाम आया है। और दूसरा कारण ये रहा है कि भारतीय जनता जो पीठ थपथपा रही है कि हम चुनाव जीत गए, वो चुनाव नहीं जीती है। चुनाव वास्तव में ईवीएम मशीन जीती है। ईवीएम मशीन में पूरे माने गड़बड़ी होने की आशंका है, क्योंकि जिस तरह से चुनावी प्रक्रिया के दौरान मशीनों के संबंध में छेड़छाड़ी की गई, मशीनें जो पुलिस के कस्टडी में स्ट्रांग रूम जाती हैं, वो मशीन बाहर कैसे चली गई, क्यों चली गई, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है। अगर पुलिस फोर्स के बीच से मशीनें बाहर चली जाती हैं तो इसका मतलब कोई न कोई इरादा गड़बड़ है, कहीं न कहीं कोई उसमें गुंजाइश है कि उसमें हेरा फेरी करना चाहते हैं, इसी इरादे से बाहर गई हैं। और जो हमारे कर्मचारियों का वोट है, इस बार पूरे कर्मचारियों के वोट नहीं पड़ पाए, और जिनके वोट पड़े भी सादे लिफाफे में और पेटी में डाल दिया गया, जिस पेटी में न चपड़ा लगाया गया न उसमें सील किया गया, तो इससे जाहिर होता है कि इरादा सरकार का था कहीं न कहीं उसमें गड़बड़ी करने का। और इस दौरान ईवीएम से लेकर के करीब हजारों शिकायतें इलेक्शन कमीशन में विभिन्न तरीके से गई, अभ्यर्थियों के तरीके से गई, संगठनों के माध्यम से गई, लेकिन उसमें कोई संज्ञान नहीं लिया गया। भाई कोई भी कंप्लेंट जाती है, गलत सही हो सकती है, तो इलेक्शन कमीशन में तुरंत उस पर कार्रवाई होनी चाहिए, उसमें डिसीजन होना चाहिए कि फर्जी है कि सही है। अगर सही है तो उसमें कार्रवाई होनी चाहिए, फर्जी तो मालूम होना चाहिए। तो इस तरह की कोई माने हजारों शिकायतों पे कोई कार्रवाई, कोई एक्शन नहीं लिया गया। इससे साफ जाहिर होता है कि मशीनों की कारगुजारी के कारण भारतीय जनता पार्टी को ये मत मिला है।
देखिए, अक्सर ऐसा सुनने को मिलता है कि ईवीएम के साथ छेड़खानी की गई है या फिर जो पेटी पैक होके जाती है उनकी सील जो है वो सही तरीके से नहीं है। तो मैं दो सवाल इसमें पूछना चाहूँगी सर आपसे। एक तो पहला ये कि क्या जब वोटिंग होती है तब कांग्रेस जो है वो ध्यान नहीं देती, सिक्योरिटी पे ध्यान नहीं देती है, और दूसरी telangana में जिस तरह कांग्रेस की जीत हुई है तो ईवीएम का जो सवाल उठता है क्या वो telangana में लागू नहीं होता है?
देखिए, सवाल ये है कि जब नॉलेज में आया कि बाहर पेटियां जा रही हैं तो क्या किया जाता है? शिकायतें तो की जाती है। वही तो मैं कह रहा हूँ कि जो शिकायतें की गई हैं इलेक्शन कमीशन में, उन शिकायतों पर कार्रवाई नहीं हुई। जो कार्रवाई होनी चाहिए थे वो संदेह को जन्म देता है। और जहाँ तक तेलंगाना की मशीन की बात कर रहे हैं, वहाँ इसलिए नहीं की गई हो कि तेलंगाना में भाजपा की सरकार नहीं थी, वे एक सहयोगी के रूप में थे। वहाँ सरकार स्थानीय माने लोकल पार्टी की सरकार थी, इसलिए उनका ज़्यादा इंटरेस्ट वहाँ पर नहीं था। इस वजह से उन्होंने मशीन में गड़बड़ी करने की व्यवस्था नहीं की।
अच्छा चलो, तेलंगाना में सरकार बनी है तो जीत के अवसर पर तेलंगाना के आवाम को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
नहीं, बिल्कुल देना चाहते हैं कि तेलंगाना की आवाम ने जो है सही पहचान किया है और विचारधारा के आधार पर उन्होंने पहचान किया है कि आज इस देश को, इस देश के विकास को, इस देश के जनतंत्र को किस विचारधारा की ज़रूरत है, उस विचारधारा का सोच समझ करके जो चयन किया है, इसके लिए मैं तेलंगाना की जनता को बधाई देना चाहता हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो अभी आप सुन रहे थे कांग्रेस के वरिष्ठ राज्यसभा सांसद राजमणि पटेल जी को। Munsif TV के लिए गुलिशा, दिल्ली।